नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका drishti IAS की इस नई वीडियो में। मेरा नाम है मनीष। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने एक महत्वपूर्ण मामले में न्यूज़ क्लिक के फाउंडर एडिटर prabir purkayastha को रिहा कर दिया है। उन पर 3 अक्टूबर 2023 को गिरफ्तारी के बाद यूएपीए कानून की अलग-अलग धाराओं का इस्तेमाल किया गया था। ये कानून हमारे लिए विशेष रूप से महत्वपूर्ण है, ये मुद्दा हमारे लिए विशेष रूप से महत्वपूर्ण है क्योंकि इसमें कोर्ट के आदेश ने मुख्यतः इस बात पर जोर दिया है कि proper procedure and due process of law का बहुत ही कठोर कानूनों के अंतर्गत भी इस्तेमाल किया जाना चाहिए। तो आज हम InNews के प्रोग्राम में इस पूरे मुद्दे को समझने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि इस पूरे टॉपिक के अंतर्गत हमारी चर्चा के सामान्य पक्ष क्या रहने वाले हैं। सबसे पहले हमने उस खबर को सामान्य तौर से जान लिया है जिसके कारण ये पूरा टॉपिक चर्चा में है। इस खबर को थोड़ा और विस्तार में जानने का प्रयास करेंगे। फिर देखेंगे कि किन आधारों पर गिरफ्तारी का समय पर किसी तरह का एक प्रश्न चिन्ह लगा है, यानी उनकी गिरफ्तारी किस समय की गई थी उस पर एक प्रश्न चिन्ह है और उसी आधार पर उनकी गिरफ्तारी की वैधता पर प्रश्न चिन्ह लगे हैं। तो इन दोनों चीजों को हम जानने का प्रयास करेंगे और उससे इस पूरे मुद्दे की समझ हमारे भीतर एक बन जाएगी। इसी में सुप्रीम कोर्ट का एक महत्वपूर्ण निर्णय पर भी हम चर्चा करेंगे। अंत में आपके लिए एक अभ्यास प्रश्न होगा जिसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना होगा। ये जो पूरा विषय है यूपीएससी की मुख्य परीक्षा के सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र 2 से जुड़ेगा। भारतीय राज्य व्यवस्था, संविधान जैसे खंडों से जोड़ करके आप इसे देख सकते हैं। हम आगे बढ़े इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन दबाइए ताकि हमारे सभी प्रोग्राम का नोटिफिकेशन आप प्राप्त कर सके, उनका लाभ उठा सके। साथ ही हम आगे बढ़े, आप हमारे इन सभी प्रोग्राम का जो पीडीएफ फाइल है वो डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम लिंक पर जाकर के पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले खबर को देखते हैं। खबर क्या है कि हाल ही में 15 मई 2024 को सुप्रीम कोर्ट ने न्यूज क्लिक के फाउंडर एडिटर prabir purkayastha को रिहा करने का आदेश दिया है और उन पर लगाए गए अलग-अलग तरह के यूएपीए कानून की जो धाराएं हैं उनको अवैध करार दिया है, उनको अमान्य करार दिया है। उन्हें 3 अक्टूबर 2023 को गिरफ्तार किया था। अवैधता का कारण सुप्रीम कोर्ट ने यह बताया है कि हिरासत में लेने से पहले दिल्ली पुलिस ने उन्हें गिरफ्तारी का कारण नहीं बताया। दिल्ली पुलिस गिरफ्तारी का कारण बताने में विफल रही है और इसलिए उनको रिहा कर दिया गया है। एक तरह से आप कह सकते हैं कि due process of law का पालन नहीं किया गया है। कोर्ट का फैसला इस बात पर जोर देता है कि उचित प्रक्रिया यानी प्रॉपर प्रोसीजर और नियत प्रक्रिया यानी due process of law ही कठोर आतंकी मामलों में भी स्टेट की मनमानी कार्रवाई के खिलाफ नागरिकों को एक महत्वपूर्ण सुरक्षा प्रदान करता है और इसलिए proper procedure and due process of law का पालन किया जाना चाहिए। जब हम प्रॉपर प्रोसीजर यानी उचित प्रक्रिया की बात करते हैं तो इसका मतलब है कि जो भी कानून संसद द्वारा बनाए गए हैं उन कानून का ठीक तरह से पालन करना, इन कानूनों में निहित प्रक्रियाओं को का ही पालन सुनिश्चित करना। और जब हम due process of law की बात करते हैं तो इसका मतलब क्या है कि कोर्ट इन कानूनों की रैशनैलिटी को भी चेक कर सकती है, ये रैशनल है, ये तार्किक है या नहीं है, क्या इनमें विभिन्न सुरक्षा उपाय किए गए हैं या ये मॉरल है या नहीं है, इनकी रैशनैलिटी को भी चेक किया जा सकता है due process of law के अंतर्गत। तो इन्हीं दोनों के तहत इस पूरी गिरफ्तारी पर सवाल खड़े किए गए हैं और क्यों खड़े किए गए हैं अभी हम इस पूरे मुद्दे को देख लेंगे। तो इसमें पूरे मुद्दे में गिरफ्तारी का समय विशेष रूप से महत्वपूर्ण हो जाता है। तो गिरफ्तारी का समय क्या था? 3 अक्टूबर 2023 को सुबह लगभग साढ़े छह बजे गिरफ्तारी का समय था। दिल्ली पुलिस का आरोप है कि न्यूज क्लिक को चीन समर्थक प्रचार यानी चीनी प्रोपेगेंडा के लिए धन मिला और इसी के अंतर्गत उसने यूएपीए और आईपीसी कानून की अलग-अलग सेक्शन के अंतर्गत उन पर मामला दर्ज किया, जैसे अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट जिसे 1967 में पारित किया गया था और जिसमें 2019 में महत्वपूर्ण संशोधन किए गए। इसके तहत कई धाराओं के अंतर्गत मामला दर्ज हुआ, जैसे सेक्शन 13 के अंतर्गत जो गैर कानूनी गतिविधियों से रिलेटेड है उसके तहत मामला दर्ज हुआ। इसी प्रकार सेक्शन 16 जो आतंकवादी कृत्यों से संबंधित है, सेक्शन 17 जो आतंकवादी कृत्यों के लिए धन जुटाने से संबंधित है, इसी प्रकार से सेक्शन 18 जो साजिश से संबंधित है और इसी प्रकार से सेक्शन 22 सी जो कंपनियों ट्रस्टों द्वारा अपराध किए जाने से संबंधित है। इन सभी धाराओं के अंतर्गत मामला उन पर दर्ज किया गया। और इसी प्रकार से इंडियन पीनल कोड, भारतीय दंड संहिता के सेक्शन 153 ए के तहत जो विभिन्न समूहों के बीच दुश्मनी को बढ़ावा देने से संबंधित है उसके तहत मामला दर्ज किया गया और सेक्शन 120 बी के तहत मामला दर्ज किया गया जो आपराधिक साजिश से संबंधित है। तो इन धाराओं के तहत उनके खिलाफ मामला दर्ज किया गया। लेकिन समय पर सवाल क्यों उठा? समय पर सवाल इसलिए उठा क्योंकि तीन अक्टूबर लगभग तीन अक्टूबर 2023 को लगभग साढ़े छह बजे उनकी गिरफ्तारी हुई और 4 अक्टूबर 2023 सुबह लगभग साढ़े छह बजे बिना किसी पूर्व सूचना के उन्हें रिमांड सुनवाई के लिए, उनकी रिमांड की डिमांड के लिए, रिमांड पर सुनवाई के लिए विशेष न्यायाधीश के आवास पर उन्हें ले जाया गया। इस टाइमिंग को ध्यान पर में रखेगा, किस टाइम ले जाया गया? सुबह साढ़े छह बजे ले जाया गया। और पुरकायस्थ के, prabir purkayastha के वकीलों का दावा है कि सुबह करीब सात बजे फोन कॉल पर ही उन्हें कार्रवाई के बारे में सूचित किया गया। यानी पुरकायस्थ के जो वकील थे उन्हें सूचित कब किया गया? करीब सात बजे उन्हें सूचित किया गया।
दिल्ली हाईकोर्ट में पुरकायस्थ के वकीलों ने दलील दी, पुरकायस्थ ने दलील दी कि गिरफ्तारी के समय या गिरफ्तारी के आधार का उल्लेख किए बिना, यानी इसका आधार का, गिरफ्तारी के आधार का उल्लेख नहीं किया गया, इसके आधार का उल्लेख किए बिना रिमांड आवेदन की एक अहस्ताक्षरित अनसाइंड कॉपी व्हाट्सएप पर वकीलों को भेजी गई। और हालांकि जब ये कॉपी भेज दी गई तो सुबह आठ बजे से पहले ही इस रिमांड पर आपत्तियां दर्ज किए जाने के बावजूद, आपत्तियां दर्ज की जा चुकी, कब की जा चुकी? सुबह आठ बजे से पहले। पुरकायस्थ के वकीलों को बताया गया कि रिमांड आदेश पहले ही पारित हो चुका है। तो पुरकायस्थ के वकीलों को बता दिया गया कि रिमांड आदेश पारित हो चुका है और सात दिनों की पुलिस हिरासत हिरासत दी दी जा चुकी है। लेकिन जो आधिकारिक रिकॉर्ड है, आधिकारिक रिकॉर्ड क्या दिखाता है? आधिकारिक रिकॉर्ड दिखाता है कि जो रिमांड आदेश है वो सुबह छह बजे हस्ताक्षरित हो चुका है। सुबह छह बजे रिमांड आदेश हस्ताक्षरित हो चुका है और उनकी पेशी किस टाइम की गई? लगभग सुबह साढ़े छह बजे, सुबह साढ़े छह बजे। तो जब सुबह साढ़े छह बजे पेशी की गई तो रिमांड आदेश उससे आधे घंटा पहले यानी छह बजे कैसे आ सकता है? तो इस तरह की अनियमितता ये रिमांड आदेश में देखी गई, आधिकारिक रिकॉर्ड और जो कहा गया उसमें देखी गई। इस प्रकार से ये सिद्ध होता है कि जो जो ये रिमांड आदेश है जो छह बजे हस्ताक्षरित किया गया, ये न्यायाधीश के सामने पेश किए जाने या वकीलों को सूचित किया जाने से भी पहले का समय है और इसी कारण से इस पूरे समय में एक अनियमितता की स्थिति देखने को मिलती है। और यही मूलतः मुद्दा था, यानी मूल मामला क्या हो गया, गिरफ्तारी अवैध क्यों हो गई? क्योंकि नियत प्रक्रिया का पालन नहीं किया गया, due process of law का पालन नहीं किया गया, उसे रैशनली फॉलो नहीं किया गया, और जो कि हमारे देश के संविधान के आर्टिकल 22 के अंतर्गत भी एक महत्वपूर्ण उल्लंघन माना जाएगा, क्योंकि आर्टिकल 22 क्या करता है, कुछ मामलों में नागरिकों को गिरफ्तारी और हिरासत से सुरक्षा प्रदान करता है। सीधे तौर पर आर्टिकल 22 एक क्या कहता है, यह कहता है कि नागरिकों को पूर्व सूचित किए बिना उन्हें हिरासत में नहीं लिया जा सकता। साथ ही नागरिकों को अपने पसंद के वकील से और कानूनी सलाह लेने से भी वंचित नहीं किया जा सकता, यानी वो इस तरह के कानूनी सुरक्षा उपाय भी कर सकते हैं, उनसे इन्हें वंचित नहीं किया जा सकता। यह आर्टिकल 22 निर्धारित करता है। इसी दौरान जब 3 अक्टूबर 2023 को prabir purkayastha को गिरफ्तार किया गया था, उसी तारीख को 3 अक्टूबर 2023 को पंकज बंसल बनाम भारत संघ के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने एक महत्वपूर्ण निर्णय दिया था। और महत्वपूर्ण निर्णय क्या दिया था? महत्वपूर्ण निर्णय में यह कहा था कि संवैधानिक और वैधानिक मैंडेट को सही अर्थ देने के लिए, यानी हमारे देश में जो वैधानिक मैंडेट है, जो संवैधानिक मैंडेट स्थापित है, अगर आप उसे सही रूप देना चाहते हैं तो उसके लिए जरूरी है कि यह आवश्यक होगा कि गिरफ्तारी के ऐसे लिखित आधारों की एक प्रति, लिखित आधारों की एक प्रति गिरफ्तार व्यक्ति को स्वाभाविक रूप से और बिना किसी अपवाद के प्रदान की जानी चाहिए, जबकि prabir purkayastha के मामले में इसमें एक अनियमितता की स्थिति देखने को मिलती है। ये 3 अक्टूबर 2023 का आदेश है। यद्यपि जो पंकज बंसल का मामला था ये पीएमएलए कानून, prevention of money laundering act से जुड़ा हुआ था और पीएमएलए कानून के तहत वो मनी लॉन्ड्रिंग से संबंधित था, लेकिन इसी तरह के प्रावधान, मनी लॉन्ड्रिंग की तरह के प्रावधान भी आप यूएपीए में भी एक समान प्रावधान देख सकते हैं। तो ये महत्वपूर्ण क्यों हो जाता है, ये तथ्य विशेष रूप से महत्वपूर्ण क्यों हो जाता है? ये महत्वपूर्ण इसलिए हो जाता है टेक्निकली क्योंकि पीएमएलए और यूएपी में जमानत बाधाएं बहुत ऊंची रखी गई है, यानी बहुत मुश्किल से आपको जमानत मिलती है, बहुत कठोर कानून है, चाहे prevention of money laundering act हो और चाहे अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट हो। और जब बाधाएं बहुत ऊंची रखी है तो जमानत मिलना इनमें लगभग असंभव हो जाता है और इसलिए कड़े अपराधों में गैर कानूनी गिरफ्तारियों से सुरक्षा प्रदान करना नागरिकों को और ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। उनमें due process of law और प्रॉपर प्रोसीजर को फॉलो करना विशेष रूप से महत्वपूर्ण हो जाता है और इसी कारण से, इस due process of law में अनियमितता के कारण ही न्यूज क्लिक के फाउंडर एडिटर prabir purkayastha को रिहा किया गया है इसके अंतर्गत, यूएपीए के अंतर्गत। इससे संबंधित एक प्रश्न भी देख लेते हैं। प्रश्न क्या है? UAPA unlawful activities prevention act को किस वर्ष लाया गया था, यानी किस वर्ष पारित किया गया था? आपके ऑप्शंस हैं उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ सत्तानवे, दो हजार उन्नीस, उपरोक्त में से कोई नहीं। इस प्रश्न का उत्तर आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर दीजिए। फिर से एक नए सेशन में आपसे मुलाकात होगी। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।